हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज है 11 नवंबर 2021 और आज की डेट में जो छात्र गए थे एग्जाम देने ITI second year electrician trade का, उनका मैं यहाँ पर आंसर की लेके आ चुका हूँ। तो जितने भी छात्र आज की डेट में गए थे एग्जाम देने, सभी लोग वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अपना आंसर की मिला लीजिएगा। और जो भी स्टूडेंट को किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का दिक्कत होता है तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, मैं आपको जानकारी दे दूंगा। और यदि आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रहा हूं, आप वहां पे एक क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, जो लोग टेलीग्राम यूज करते होंगे, और वहां से आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन से पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि एचटी ओवरहेड लाइनों के अंतिम सिरों पर किस प्रकार के लाइन इंसुलेटर का उपयोग किया जाता है? पिन इंसुलेटर का, या डिस्क इंसुलेटर का, या स्टे इंसुलेटर का, या पोस्ट इंसुलेटर का। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है बी ऑप्शन, जिसको हम डिस्क इंसुलेटर के नाम से जानते हैं। जितने भी छात्रों ने भी ये ऑप्शन मारा होगा आज की डेट में, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर दो में यहाँ पर पूछा गया था कि क्या कारण है जो एसी की तुलना में डीसी के ट्रांसमिशन पर कंडक्टर क्रॉस सेक्शनल क्षेत्र का पूरी तरह से उपयोग कर सकता है। पहला यहाँ पर ऑप्शन दिया था कि कोई इसमें हानि नहीं होता इसलिए, या कोई त्वचा प्रभाव नहीं होता इसलिए, या कोई शक्ति हानि नहीं है इसलिए, या कोई कोरोना हानि नहीं है इसलिए। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी कि कोई भी इसमें स्किन प्रभाव नहीं होता है अर्थात त्वचा प्रभाव नहीं होता है, इसलिए इसका उपयोग कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर तीन में पूछा जा रहा है कि आईई नियमों के अनुसार घरेलू वायरिंग में उप सर्किट को जलाने के लिए अनुमेय भार कौन सा है? 800 वाट या 1200 वाट या 2400 वाट या 3000 वाट। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको बोला जाता है 800 वाट। जितने भी छात्रों ने ऑप्शन नंबर ए मारा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे, जिसमें पूछा गया था कि गैर पारंपरिक बिजली उत्पादन का क्या फ़ायदा है? अधिक भरोसेमंद है इसलिए, या अधिक दक्ष है इसलिए, या कम प्रारंभिक लागत है इसलिए, या कम प्रदूषण घटाना है इसलिए। इसका फ़ायदा क्या है? तो साथियों इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये प्रदूषण जो है बहुत ही कम है। तो ऑप्शन नंबर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। यहाँ पर हम डी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पाँच पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा गया था कि फोटोवोल्टिक सेल, फोटोवोल्टिक सेल यहाँ पर होगा, लेकिन मैंने यहाँ पर फोटो लिख दिया जो कि गलती से हो गया, इसको आप सही कर लीजिएगा। फोटोवोल्टिक सेल बनाने के लिए प्रयुक्त सामग्री का क्या नाम है? सिलिकॉन या आर्सेनिक या एंटीमनी या जर्मेनियम। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको सिलिकॉन के नाम से जाना जाता है। जितने भी छात्रों ने ऑप्शन नंबर ए मारा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर छः पे, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छः में पूछा जा रहा है कि स्वचालित स्टेट वोल्टेज स्टेबलाइजर का अनुप्रयोग कौन सा है? गीजर है या ग्राइंडर है या टीवी रिसीवर है या एयर कंडीशनर है? तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, जिसको टीवी रिसीवर के नाम से जाना जाता है। जितने भी छात्रों ने सी ऑप्शन मारा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर सात में पूछा जा रहा है कि डीसी मोटर में बलाघूर्ण के समानुपाती कौन सा है? बैक ईएमएफ। आप ध्यान रखिएगा जो बैक ईएमएफ होता है उसको किससे इंडिकेट किया जाता है? ईबी से इंडिकेट किया जाता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर आपका दिया गया फील्ड धारा और यहाँ पर सिरों का वोल्टेज दिया गया और आर्मेचर करंट दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर सात में आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, जिसको आर्मेचर करंट बोला जाता है। ये डीसी मोटर के बलाघूर्ण के क्या होता है? समानुपाती होता है, इसको नोट कर लीजिएगा। डी ऑप्शन आपका सही हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर आठ पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि एसी ड्राइव का मुख्य उपयोग क्या है। जो एसी ड्राइव होता है साथियों उसका मुख्य उपयोग होता है मोटर में कंट्रोल करना, मतलब कि गति को कंट्रोल करना। जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है मोटरों में नियंत्रण रहित गति, मतलब कि कंट्रोल में चलाना मोटर को, ये इसे ड्राइव का इसका मुख्य कार्य होता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर नौ पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर नौ में कि कौन सा डिवाइस अनुक्रमिक नियंत्रण प्रणालियों में संचालन को नियंत्रित करती है? टाइमर या रिले या नियोजक या नियंत्रण ट्रांसफार्मर। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको टाइमर के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि पैनल बोर्ड असेंबली में किस उपकरण से बचा जाता है? सेंसर से या संकेत दीपक से या बिलगित स्विच से या पुश बटन स्विच से। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए, जिसको बोला जाता है सेंसर से। तो जितने भी छात्रों ने ऑप्शन नंबर ए मारा होगा उनका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे, जिसमें ग्यारहवें क्वेश्चन में पूछा गया था कि कौन सा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बिना इनपुट के सिग्नल तरंगों या पल्सेस का उत्पादन करता है, डिटेक्टर या एम्पलीफायर या दोलक या मॉड्यूलेटर। तो साथियों यहाँ पर जो आपका सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है, जिसको दोलक के नाम से अर्थात ऑसिलेटर के नाम से जाना जाता है। जितने भी छात्रों ने सी ऑप्शन मारा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाता है।
अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह पे। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया था कि हाफ वेव रेक्टिफायर में आउटपुट डीसी वोल्टेज क्या है यदि इनपुट एसी वोल्टेज 24 वोल्ट है। देखिए यदि इनपुट आपका 24 वोल्टेज है, ध्यान रखिएगा बात को, तो इसका जो आ जाएगा सही आंसर ये आपका 10.8 आ जाएगा, जो कि वोल्ट में दिया गया। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। इसको लगाना पड़ता है, लेकिन आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर तेरह पे, जिसमें पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि कौन सा फिल्टर सर्किट रेक्टिफायर सर्किट में वोल्टेज स्पाइस को हटाने में सक्षम है, एलसी फिल्टर या आरसी फिल्टर या संधारित इनपुट फिल्टर या श्रेणी प्रेरकत्व फिल्टर। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसको हम एलसी फिल्टर के नाम से जानते हैं। जितने भी छात्रों ने ऑप्शन नंबर ए मारा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एक सक्रिय घटक कौन सा है, प्रारंभ करने वाला या रोकने वाला या संधारित्र या ट्रांजिस्टर। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, जिसको ट्रांजिस्टर के नाम से जाना जाता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे। थोड़ा सा ये लंबा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ेंगे तभी समझ में आएगा, अन्यथा आपको समझ में नहीं आएगा। जिसमें पूछा जा रहा है कि पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए किस डोपिंग सामग्री का उपयोग किया जाता है, बोरान का या आर्सेनिक का या एंटीमनी का या फास्फोरस का। तो साथियों इसको बनाने के लिए उपयोग करते हैं बोरान का, जो कि ऑप्शन में आपको ए देखने को मिलता है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। सभी साथी मिला लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर सोलह में पूछा जा रहा है कि पावर कंट्रोल सर्किट में डायक का उद्देश्य क्या है। पावर कंट्रोल सर्किट में आप सभी को मालूम है डायक लगा होता है, लेकिन इसके लगाने का मुख्य उपयोग क्या होता है इसमें पूछा गया है। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, जिसको बोला जाता है ट्रिगर करने के लिए। तो क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एक ट्रांजिस्टर के या एक ट्रांजिस्टर में आधार सामग्री का विशेष गुण क्या है। हल्के से डोप किया हुआ और बहुत पतला, या भारी और बहुत पतला, या हल्के से डोप किया हुआ और बहुत बड़ा, या भारी और बहुत बड़ा। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है बी ऑप्शन, जिसको बोला जाता है भारी और बहुत पतला। तो बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में पूछा जा रहा है कि तारों को गुच्छा करने के लिए कौन से केबल बंधों का उपयोग किया जाता है, रेशम बंद का या पीवीसी बंद का या नायलॉन बंद का या सूती बंद का। तो तारों को गुच्छा करने के लिए साथियों हम उपयोग करते हैं जो कि केवल नायलॉन बंद का, जो कि ऑप्शन में आपको सी देखने को मिल जाता है। जितने भी छात्रों ने सी ऑप्शन मारा होगा उनका करेक्ट आंसर हो जाता है। और यदि आप पीडीएफ इसका प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दे रखा है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा और वहां से आसानी से पीडीएफ इसका डाउनलोड कर लीजिएगा।
अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि पैनल बोर्ड में कौन सा डिवाइस ओवर लोड और शॉर्ट सर्किट से बचाता है, आइसोलेटिंग स्विच या समय देरी रिले या थर्मल अतिभार रिले या मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, जिसको एमसीबी बोला जाता है, एमसीबी जिसका पूरा नाम होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। और यहाँ पर इसी का यहाँ पर जो उपयोग होता है पैनल बोर्ड में किया जाता है, डिवाइस ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट से ये बचाता है, एमसीबी का कार्य यही होता है। तो यहाँ पर सही हो जाता है option number D, correct answer मिला लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 20 को, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही छोटा सा यहाँ पर छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन जो उनको आता है उनके लिए छोटा है और आसान है, बाकी जिनको नहीं आता है उनके लिए कठिन है। जिसमें पूछा जा रहा है कि डीसी ड्राइव में बीओपी का पूरा नाम क्या है, मतलब कि पूर्ण रूप यहाँ पर पूछा गया, पूरा नाम ही पूछा गया, जिसका पूरा नाम होता है बेसिक ऑर्गेनाइजेशन पैनल, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलता है बी ऑप्शन। तो जितने भी लोग यहाँ पर बी ऑप्शन मारे होंगे उनका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है।